मासूम शाह कुट्टी के सामने बनाया जा रहा है, उसकी मुखालफत में एक लेटर दिया था, एक मेमोरेंडम दिया था कि जो वहाँ पर एसटीपी प्लांट की आप कॉरपोरेशन तामीर कर रही है, उसकी तामीर को फ़ौरन रोका जाए, क्योंकि वो एसटीपी प्लांट जो है अतराफ़ में जो भी घनी बस्ती है, उस घनी बस्ती में बसने वालों की सेहत के लिए जो है ख़तरा हो सकता है। और अगर सात दिनों में आप लोगों ने इस पर कोई किसी तरीके का कोई निर्णय या फ़ैसला नहीं लिया तो हम आने वाले वक्तों में एक तहरीक चलाएंगे। और उसके लिए MALEGAON महानगर पालिका में जो उसके सेकेंड डे यानी बुध के रोज़ जो जनरल बोर्ड थी, उसमें इससे जो था संबंधित विषय भी था, इसी इसी के यानी ज़िमन में विषय भी था कि जो आ, आ, स्कीम चल रही है, यानी जलमल निसारन की जो स्कीम चल रही है फर्स्ट टप्पे की, उसके फर्स्ट टप्पे में जो भी हाइड्रोलिक मॉड्यूल था उसका या जो हाइड्रोलिक डिज़ाइन था उसमें कुछ फेरफार थी, कुछ तब्दीली थी। तो ऐसा था कि उस तब्दीली, उस फेरफार के लिए लगने वाली जो एक्सेस रख अमाउंट थी उसके लिए शासन से डिमांड था चार साढ़े चार करोड़ का। जैसे कुछ पाइप है, पाइप का जो डायमीटर होता है, गोलाई होती है, उसको बढ़ाना है, और कुछ जगह जो है पानी जो है यानी ये नेचुरल ग्रेविटी से आने वाला है, वो कुदरती बहाव से, लेकिन कहीं जगह कुछ जगह उसकी जो है बूस्टिंग की ज़रूरत पड़ रही थी, पंपिंग की ज़रूरत पड़ रही थी, तो उसके हाइड्रोलिक डिज़ाइन में चेंज कर कर शासन की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से मज़ीद पैसा ला, लाने के लिए एक ठराव था, तो जो उससे मुत्तसिल था, जो वही वही ठराव था, जो और जो हम बात बोल रहे थे कि वहाँ पर आप एसटीपी प्लांट मत बनाओ, उसी से यानी उसी के ज़िमन में था। तो हमारी बात को जो है जनरल बोर्ड में सुनी नहीं गई, जो हमारा कानूनी हक था तजवीज़ लाने का। हमने ये कहा भी, बात विषय शुरू होने के फ़ौरन बाद ही कि इस विषय पर हमारी तजवीज़ रहेगी, हमारे इस कानूनी हक से भी हमें महरूम रखा गया, हमारे इस कानूनी हक से भी हमें महरूम रखा गया। हमारा उस जनरल बोर्ड में बोलना ये था कि आप जो है वाड़िव खर्च की, इजाफी खर्च की जो मंजूरी दे रहे हो, तो उसमें आप जो एसटीपी प्लांट आप हज़रत मासूम शाह कुट्टी के सामने 104 पर जो मुख्तस किए उसको शिफ्ट करते हुए जहां तिरसठ एम एल डी का मालदा में आप बना रहे हो वहाँ पर आप बनाइए, और जो पानी की जो उसकी पाइपलाइन रहेगी उस पाइपलाइन का एक्सेस खर्चा पकड़ लीजिए। और आपने अभी तक के मिशनरी का टेंडर नहीं निकाला, उसके लिए जो मिशनरी सिस्टम लगने वाला है, जो मैकेनिज़्म लगने वाला है, उसका आपने अभी तक के टेंडर नहीं निकाला। तो मिशनरी की कैपेसिटी को बढ़ा लो, उसकी कुव्वत को बढ़ा लो। जैसे आप बिल फ़र्ज़ अगर एक हॉर्स पावर की मोटर आप रख रहे होगे तो दो हॉर्स पावर की कर लो, तीस, ती, तीन हॉर्स पावर की कर कर आप जो है प्लांट को शिफ्ट कर लो। आज हमारे पास टाइम है, आने वाले वक्त में ये शहरियान की सेहत के लिए ख़तरा है। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि आउटर की लीडरशिप से MALEGAON बरसर Iqtedar बहुत खौफजदा है, उनके किसी भी प्रपोज़ल को वो रद्द करने या उसमें फेरफार करने के मूड में नहीं है। ये किस तरीके का सत्ता का खौफ है, किस तरीके का Iqtedar चलाने का खौफ या मजबूरी है, हम नहीं समझ पा रहे। आज बरसर Iqtedar की मुकम्मल नुमाइंदगी जो है वो आउटर हलके की है, उन्हें आउटर ए, ए, सेंट्रल हल, हलके की है, उन्हें इस तरफ ध्यान देना होगा। ये उनके अपने असेंबली मतदार संघ के लोगों की भी तकलीफ़ है और ये उनकी तकलीफ़ है जो उनसे जो है लगे भिड़े लोग हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। और हमारे बारे में झूठ फैलाने की कोशिश की जाती, हर बात जो है झूठ बोलने की कोशिश की जाती। ये कहा जाता कि जब स्टैंडिंग कमेटी में आया था तो ये चेयरमैन थे। अब बार बार हम इस बात पर सफाई नहीं देंगे, आपके माध्यम और आपके प्लेटफॉर्म से बोल रहे हैं, आप लोग ऑथेंटिक लोग हैं, मुस्तनद लोग हैं, आप जाकर देख लो किसका ठहराव है और किसका उस पर तजवीज़ है। और ये बात ये बोलते कि बहुत आईएएस बनते, हर एक एक चीज़ को ये पढ़ते, तो उस वक्त ये क्या करते। तो स्टैंडिंग कमेटी का मेरे पास गोशवारा है, उस गोशवारे में साफ तौर से जो था उसमें ये लिखा था कि जो है ये जो ट्रंक मेन लाइन है वो डाली जाएंगी और तीन ठिका तीन जगह पर उसको जो है पंपिंग स्टेशन बनाया जाएगा और दो जगह पर एसटीपी बंधारा बनाया जाएगा और नाला इंटरसेप्शन यानी जो नाला जोड़ना है उसकी प्रक्रिया की जाएंगी। इसमें कहीं भी इसमें कहीं भी जगह का उल्लेख नहीं है कि किस जगह एसटीपी प्लांट बनाया जाएगा, किस जगह पंपिंग बनाई जाएगी, इसमें कहीं भी उसका उल्लेख नहीं है। हम, हमने पूरे गोशवारे को अच्छी तरीके से पढ़े थे और हमने उस बात स्टैंडिंग में ये पूछे भी थे कि आपके पास जैसे लास्ट टाइम आपने ब्रिज की, आपके पास कोई डिज़ाइन नहीं थी, बस सिर्फ आपने अमाउंट की मंजूरी और टेंडर की मंजूरी लेने के लिए स्टैंडिंग में लेकर आ गए, उसके बाद डिज़ाइन बनाने गए, बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई। तो पहले तुम डिज़ाइन बना के क्यों नहीं लाते? कंसल्टेंट तुम अपॉइंट किए, उसको तीन परसेंट दे रहे, लगभग सौ करोड़ की तुम स्कीम ला रहे, तीन परसेंट यानी तीन करोड़ रुपये उसको पैसा दे रहे, तो पूरी उसकी हाइड्रोलिक मॉडलिंग डिज़ाइन स्टैंडिंग के सामने आप पेश करो ना। इस गोशवारे को आप पढ़ लीजिए, कहीं भी मॉडलिंग उसकी हाइड्रोलिक मॉडलिंग डिज़ाइन का कहीं जिक्र नहीं है कि कैसे रहेगा, किस जगह वो रहेगा। सिर्फ इसमें पूरी प्रक्रिया उन्होंने क्या लिखे कि टेंडर तीन मरतबा आया, पहली मरतबा कोई भरा नहीं, सेकंड टाइम में कोई भरा नहीं, थर्ड टाइम में इसने भरा, ये रेट में था तो हमने उसको ये रेट में दिया। सिर्फ टेंडर प्रोसीजर की इन्होंने पूरी बात लिखी, लेकिन टेक्निकल बाब इसमें उन्होंने कहीं इस बात का जिक्र नहीं किया कि एसटीपी प्लांट किस तरीके से बनेगा और कहाँ, और उसकी मंजूरी। और उस वक्त भी हमने स्टैंडिंग में यही कहा था, ये शहर के हित का विषय है, अंडरग्राउंड ड्रेनेज बनना चाहिए, लेकिन कहाँ बनना चाहिए अगर उसका जिक्र रहता तो हमारी मुखालफत उस दिन भी रहती थी कि ये यहाँ रहना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई जिक्र नहीं है। और ये दूसरा जो बोलते हैं कि ऐसा कोई विषय जनरल बोर्ड में नहीं था, तो ये दूसरा ये है, इनकी बात में सिर्फ फ़र्क इतना है, हम आम का झाड़ बोलते हैं, ये बोलते हैं आम का झाड़ नहीं है, ये कैरी का झाड़ है।
यानी इतने, यानी बात का फ़र्क ये रहता, लेकिन बात की पूरी तब्दील कर देते। ये वही विषय है, जल मल निसारण टप्पा फर्स्ट पैसा बढ़ा कर देना है, उसमें यानी स्कीम में चेंजेस हुआ तो चेंजेस हम जो तजवीज़ दे रहे हैं वो चेंजेस आप ठराव में लो ना। हम जो तजवीज़ दे रहे हैं कि यार यहाँ पर एसटीपी प्लांट आप मत बनाओ, ये शहरियान की सेहत के लिए ख़तरा है, तो वो चेंजेस आप जो है अपने ठराव में लेना चाहिए। लेकिन आपने तो हमारा जो कानूनी हक है हमें तजवीज़ लाने का, वो भी हक हमसे छीन लिया। हमारे पास उसकी रिकॉर्डिंग भी है और हम जो है नगर सचिव के पास भी जाकर बोले कि आपकी रिकॉर्डिंग में भी आया है, हमने तजवीज़ लाए थे। तजवीज़ लाना हर कॉरपोरेटर का हक है। बुनियादी तौर से जो कानून की कॉरपोरेशन की किताब है, बुनियादी तौर से उसको तजवीज़ लाने का हक दिया गया। लेकिन जनरल बोर्ड में जिस तरीके की धांधली चल रही है, हम बार बार इसकी कंप्लेंट करते आ रहे हैं, लेकिन कोई चीज़ का बरसर EQTEDAR में का सत्ता के जोम में किसी तरीके का कोई असर नहीं। हमारा ये बोलना है बात सुनी जाए, बात सुनी जाए और कानूनन है जो जो है वो किया जाए, लेकिन सत्ता का दुरुपयोग हो रहा है बिल्कुल, यानी किसी तरीके की किसी की कोई सुनवाई वहाँ पर नहीं है और इसी जोम में आज शहर का नुकसान हो रहा है।